हेलो दोस्तों चागत है आपका वी एक्षीटी चैनल पे आज मैं आपको बताऊंगा प्रोटोसोर्ट में फिल्टर्स का यूज करके कैसे ब्यूटिफुल्स और खोल सूरत बैकग्राउंड बना सकते हैं चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले फोटोसोप ओपन करने के बाद फाइल में जाके न्यू पे क्लिक करके हमें ले लेना है पाइव थाउजन वीट्स और थी थाउजन हाइट का एक नया है यह उपन होने के बाद हमें लेयर्स क्लिक करना है लोक पटा देना है करनाने के बाद न्यू लेयर्ल लेनी है इसके बाद हमें कोई भी कलरका अगर बैकग्राउंड चाहिए हूँ सुर दोस्तों जैसे हमें स्काइब लूक लार का बैकग्राउंड से कंट्रॉल बैक स्पेस करके हमें उनसे फिल कर जाना हूँ करने के बाद सिंप्लिस लेयर्स पर क्लिक कर पीज़ देख लेयर स्लेक्ट होने चाहिए दोस्तों उसके बाद हमें फिल्टर पर क्लिक करना है और फिल्टर गैलरी पर जाना है कि मैं सोच रहे होंगे कि कैसा कलर कैसे हो गया तो दोस्ती इमेज बैलेंस के लाल इसके इंदर नॉट पेपर का इफेक्ट लगा हुआ है इससे यह हमारा बैक्ड्राउंड ऐसा हो गया सिंपल दोस्तों ऐसा बैक्ड्राउंड बनाने के लिए हमें हुआ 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 है नॉट पेपर के क्लिक करना है उसके बाद इसकी अज़िए देफ्ट बटा बटा सकते हैं इमेज बैलेंस इसके बाद ग्रेनिनेस कम ज़्यादा कर जकते हैं इस लिए इस नॉट पेपर इफेक्ट हो गया दोस्ते देखें करने के बाद हमारे पास कुछ ऐसा बैक्ग्राउंड आजाता है इसी तरीके से बहुत सारी इफेक्ट है फिल्टर से गैलरी के अंदर इसे मैं आपको कुछ फिल्टर सप्लाई करके दिखा देंता हूं क्लाड़ पैंसिल ऐसा एफेक्ट हो जाएगा हमारे वेक्राउंड जैसा होगा कट आउट करेंगे इसके बाद इस पर एरोपे क्लिक करेंगें क्लिक ब्रेस्ट्रोक्स की एफेक्ट कुल जाएंगे यह लग लग दोस्तों आप यूजगर पर देख सकते हैं बहुत सारी एफेक्ट्स हैं इसके अंदर इसकते हैं इसकी रिसप्टर को और श्टाइल आइज पे एक ही है ग्लोइंग एज टेक्स्टर्स के लिए भी इसके इंदर अच्छाई एफेक्ट दिये गए है ग्रेम पे ऐसा होगा टाइल्स पैच्वर्क एक लासीज अटेक्स्ट लासीज़र इसलेक्ट करते हैं कि ऑक्टे कर देंडे। देखे दोस्तों है और शुंदर से बैक्ट्राउड बन चुका है मैं जरूरी नहीं है कि दोस्तों एक ही मेज़ पर एक ही फिल्टर अपलाई हो यह फिल्टर अप्लाई करने के बाद दूसरा filter भी apply कर सकते हैं फिर से filters gallery में गही हम पर हमने patchwork apply कर दिया to ok क तरो है को कुछ ऐसा हो गया o patchwork apply करने के बाद goh filter apply कर सकते है कि इसके बाद हम कि नॉट पेपर करने चाहते हैं बेस रिलीफ कोई फिल्टर अब लाइए करने चाहते हैं कर सकते हैं जुरूर नहीं कि एक बारे में एक इमेज पर एक एफ्यक्ट कर सकते हैं लाल के लिए दौफ तो मैं यह कि रहने देता हूं इसके अंदर सैल्स है इनकी साइज भी या से कम जादा कर सकते हैं जादा कि बॉर्डर थिक लैस हम कम कर देते हैं कर दो कि रखते हैं कि लाइट इंटेंस के अब फिर एड़्जेस्ट करने के बाद ओके कर देते हैं तो शेव करने के लिए फाइल में जाईए है से वैज यह दोस्तों मेरे पास फोटोसोप का लेटेस्ट वर्जन है कि 2020 इसलिए आपके अंदर एके उप्सन आएगा सेवन कंप्यूटर कि डेक्स्टोप इसके सेव करने हों है जेपी जी यहां से ले लीजी जेपी जीजी पोर मेटर करने होगा कर सकते हैं इसका नाम डाल दीजिए और और सेव कर दीजिए प्रिक्वाल्टी है वाल्टी आप कम जादर कर सकते हैं पर आप इसे लार्ज पर मैक्सिमम पर ही रहन दीजिए रोके कर दीजिए इसके बाद दोस्तों मारा बैक्राउंट से हो चुका है और यह आपर आज को यह देखिए दूस्तों कि देंग्राउंट अब रैड कलर वाला तो यह रहां रेकुल बैक्राइब दूस्तों आपको यह वीडियो कैसे लगी कोमेंट करके ज़रूर बताएं और फोटोशोप और इलस्ट्रेटर और वी एफेक्स से जुड़े और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दन्यवात हो तो मिलते हैं अगली वीडियो